आज मैं बना रही हूँ इडली ढोकला बैटर से। आज मैं इडली बनाऊँगी। ढोकला तो आपने बहुत बार खाया होगा। आज हम इडली बनाएँगे और उससे ढोकला भी बनाएँगे जो बहुत सॉफ्ट, बहुत स्पॉन्जी बनेगा, फूला फूला बिल्कुल। ये नाश्ता बिना तेल का है, इसमें बहुत कम तेल का यूज़ किया है हमने, केवल एक चम्मच तेल का। देखो हमारा कितना अच्छा नाश्ता बनकर तैयार हो गया, हेल्दी और टेस्टी भी है। इसे आप एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए। आज हमने ढोकला बैटर का पैकेट लिया है, ये बाज़ार में आता है। इसे आप ख़रीद करके लाइए और घर पर बनाइए। इसमें ना कोई नमक, ना इनो, सोडा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, ना दही मिलाने की, ना बेसन, कुछ नहीं। केवल पैकेट से खोलिए और जितना आपको बनाना हो उसी हिसाब से निकाल लीजिए। उसी से आज हम बना रहे हैं। हमने एक कटोरी लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर बना लेंगे। इसमें हमें कोई भी बाहर की अपनी चीज़ नहीं डालना है, केवल बैटर उसी से बनाना है उसका बैटर पैकेट से। ये पैकेट आसानी से किराना के स्टोर में, जनरल स्टोर में मिल जाता है। बैटर बना करके पाँच मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम जो ढोकला वाली हमारी प्लेट है उसमें तेल लगा लेंगे। इसे आप ऐसे ही प्लेट में भी बना सकते हैं, ये आसानी से बन जाता है और बहुत अच्छे से फूल जाता है। अच्छे से तेल लगा देंगे जिससे वो निकालने में परेशानी न जाए, आसानी से निकाल आए। अब इसमें हम बैटर भर देंगे और इसे अच्छे से फैला देंगे। इसे थोड़ा सा हिला दें जिससे अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद जो हमारा बैटर बचा है उसमें हम इडली वाला स्टैंड लेंगे, सांचा, उसमें भी तेल लगा करके बैटर को भर देंगे। इसकी इडली बच्चों को बहुत पसंद आती है, एक बार तो आप भी ज़रूर बनाइए। थोड़ा खाली रखिए, फूल फुल नहीं भरना है क्योंकि अभी ये फूलेगा। ऐसे दोनों स्टैंड हम भर करके रख देंगे। उसके बाद हम इडली वाला स्टैंड लेंगे और उसमें एक इंच तक पानी भर देंगे और उसके बाद नींबू डाल देंगे काट करके। इससे बर्तन काला नहीं पड़ता है। इतना पानी भरें जिससे हमारी जो प्लेट रख रहे हैं वो चुपके ना, उससे इसी हमारी इडली भी बन जाएगी और ढोकला भी बन जाएगा। अच्छे से जमा करके रख देंगे।
इसे आप सुबह के समय बनाइए, बहुत टेस्टी बनेगा और बिना तेल का ये नाश्ता है। दस मिनट के बाद हम देखेंगे हमारी इडली अच्छे से फूल गई है। थोड़ा टेढ़ा हो गया स्टैंड, इसलिए ये इसे अब ठंडा होने के लिए रख देंगे पाँच मिनट के लिए। ये इडली का स्टैंड इसमें चिपक गया है, इसलिए वो निशान बन गया है ढोकला में। अब पैन रखेंगे और उसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम सरसों, मीठी नीम, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची सूखी, हींग डाल देंगे और इसमें पानी डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, धनिया, लाल मिर्च पाउडर और चीनी डाल देंगे। कितना हमारा सॉफ्ट ढोकला बना, कितनी आसानी से निकल आया है। अब इसकी मनपसंद पीस काट लें। कितनी अच्छी हमारी सॉफ्ट इडली बनी है। उसके बाद हमने जो तड़का तैयार किया है, इसे काट करके उसके ऊपर से डाल देंगे। ये तड़का डालने से बहुत टेस्टी हो जाता है। कितना अच्छा हमारा ढोकला बन गया है। इसमें अच्छे से भर दें, पूरा सोख लेगा। ऐसी इडली में भी हम डाल देंगे। हमारी कितनी अच्छी इडली डोसा और ढोकला बन गया है, इडली और ढोकला। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।